आज हमने इस रेसिपी को स्पेशली बच्चों के लिए बनाकर तैयार किया है। बच्चे दाल और वेजिटेबल्स खाने में आनाकानी करते हैं तो आप इसे बच्चों को बनाकर दे सकते हैं। वो बड़े शौक़ से खाएँगे और आप उसे उनके लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं। बड़ी आसानी से बनकर तैयार हो जाता है और बहुत हेल्दी भी है। आइए इसे बनाते हैं। इसके लिए एक कप मूंग की दाल को हमने एक घंटे के लिए भिगो दिया था। यहाँ पर दाल अच्छे से भीग गई है। अब हम इसको तीन चार बार अच्छे से धो लेंगे और सारा एक्स्ट्रा पानी इसका निकाल देंगे। और इस दाल को अब एक मिक्सर जार में ट्रांसफ़र कर लेंगे और इसे ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर हमें दाल का बिल्कुल फाइन पेस्ट बनाकर तैयार करना है। यहाँ पर हम दाल को चेक करेंगे। दाल अभी अच्छे से नहीं पिसी है। इसमें हम लगभग एक टेबल स्पून पानी ऐड करेंगे और एक बार इसको फिर से ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दाल अच्छे से पिस गई है। अब हम इस दाल को एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और थोड़ा सा पानी जार में डालकर उस पानी को भी इसी दाल में ऐड कर देंगे और दाल में उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इस पिसी हुई दाल में दो स्पून के लगभग दही ऐड कर देंगे और दही को दाल में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें कुछ वेजिटेबल्स कद्दूकस की हुई गाजर, एक कटा हुआ शिमला मिर्च और चुकंदर भी ऐड करेंगे, जिसको भी हमने पहले कद्दूकस कर लिया था। और साथ ही में कुछ धनिया पत्ती भी इसमें हम ऐड करेंगे। वेजिटेबल्स की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ी सी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर आप चाहें तो इसमें अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये रेसिपी मैं ख़ास बच्चे के लिए बना रही हूँ तो मैंने इनको स्किप कर दिया है। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ी सी काली मिर्च ऐड कर देंगे। इन सबको एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर हम एक स्टील की प्लेट लेंगे और उसको घी से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। और इसके बाद जो हमारा दाल का बैटर है, उसमें हम आधा टीस्पून बेकिंग सोडा ऐड करेंगे और उसे ये दाल में अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पर पहले ही हमने कढ़ाई में पानी उबलने के लिए रख दिया था और उसके ऊपर एक स्टैंड रख के ग्रीस की हुई प्लेट को रख दिया और इस प्लेट के ऊपर जो हमारा दाल का बैटर है, उसे हम डाल देंगे और एक चम्मच की हेल्प से इसे अच्छे से फैला देंगे। और कवर करके इसे सात से आठ मिनट के लिए स्टीम करेंगे और सात मिनट के बाद हम इसको चेक करेंगे। चेक करने के लिए हम इसमें एक चाकू डालकर देखेंगे। चाकू के ऊपर अगर बैटर नहीं चिपकता है तो इसका मतलब ये हमारा अच्छे से पक चुका है। यहाँ पर हम गैस को बंद कर देंगे और इसे बाहर निकाल लेंगे और बाहर निकालने के बाद हम इसे दो तीन मिनट तक ठंडा होने देंगे और उसके बाद एक चाकू के हेल्प से अपने अकॉर्डिंग पीसेस में हम इसको कट कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये कितने अच्छे से बनकर तैयार हुआ है और इसी वजह से ये आसानी से प्लेट में से निकल पा रहा है। प्लेट पर बिल्कुल चिपक नहीं रहा है। देख सकते हैं आप कितने अच्छे पीसेस कट कर तैयार हुए हैं। अब हम इसके लिए एक तड़का बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए हमने कढ़ाई में एक स्पून घी को गरम कर लिया और इसमें राई और कुछ करी पत्ते ऐड कर दिए हैं। आप चाहें तो इसमें लंबी कटी हुई हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इन पीसेस को इसमें डाल देंगे और एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ ही में इसमें थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा नींबू का रस भी डाल सकते हैं। दाल और वेजिटेबल से बनी हुई हमारी healthy recipe बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे बच्चों के साथ बड़े भी ट्राई कर सकते हैं, खाने में भी बहुत टेस्टी लगती है। एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिए। बाय फ्रेंड्स, हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.